हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि बजरी तोते जब हम खरीद कर किसी भी भाई से या मार्केट से लेकर अपने घर पर आते हैं तो वो कितने दिन बाद हमारे घर पर आकर अंडे दे देंगे। तो भाई काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं जब bird खरीद कर लेकर आते हैं, ये सोचते हैं कि हमारे बजरी तोते कितना टाइम देंगे अंडे देने के लिए। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अगर यंग बजीज, पट्ठे, सेमी एडल्ट लेकर आते हैं तो कितना टाइम लगेगा, और अगर एडल्ट bird लेकर आते हैं तो उनको कितना टाइम वो देंगे आपके यहाँ पर अंडे को देने के लिए। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, वीडियो को पूरा देखें। देखिए दोस्तों, जब हम bird लेकर आते हैं अपने घर पर तो हम ये सोचते रहते हैं कि हमारे bird कितना टाइम ले लेंगे अंडे देने के लिए। तो शुरुआत करते हैं हम एडल्ट पेयर से। मान लीजिए हम एडल्ट पेयर मार्केट से ख़रीद कर लेकर आते हैं तो वो कितना टाइम लेगा। देखिए, हम एडल्ट पेयर को जब ख़रीद कर लेकर आते हैं तो वो उनकी एज पूरी होती है, एडल्ट मेल फीमेल कंफर्म होते हैं हमारे। तो हम जब उसको केज में रिलीज़ कर देते हैं दोस्तों, तो थोड़ा सा टाइम वो हमारे माहौल में घुलने मिलने में, सेट होने में ले लेते हैं। क्योंकि दोस्तों जब bird नई जगह पर आता है तो थोड़ा घबराया हुआ रहता है, थोड़ा सा टाइम उसको चाहिए आपके माहौल में घुलने मिलने के लिए, आपको पहचानने के लिए, आपको समझने के लिए। तो लगभग पंद्रह दिन आपके bird जो हैं एडल्ट पेयर इस बात के लिए ले लेंगे कि वो आपके माहौल में घुलेंगे मिलेंगे, आपके घर को समझेंगे, आपको समझेंगे। तो पंद्रह दिन का टाइम बर्ड्स को सेट होने के लिए चाहिए। उसके बाद दोस्तों bird पेयरिंग करना स्टार्ट कर देते हैं अगर एडल्ट है, मेल फीमेल कंफर्म है तो। पंद्रह दिन के अंदर दोस्तों उनका पेयर लग जाएगा। तो एक महीने के अंदर आप देखेंगे कि आपके bird जो हैं मेल फीमेल एक दूसरे को दाना खिलाना स्टार्ट कर देंगे, एक दूसरे को फीड कराने लगेंगे, एक दूसरे का सिर हो जाएंगे, एक दूसरे के पास रहेंगे। अगर एक महीने के अंदर आपके एडल्ट bird इस तरह की एक्टिविटी नहीं करते हैं तो आप चेक करें किस bird में आपके कमी है, जो एक्टिविटी नहीं कर रहा है उसको आप चेंज करके दूसरा bird लेकर आएँ। तो दोस्तों एक महीने आपका bird जो है पेयर लगाने में लगा देगा। उसके बाद आपको मटकी लगानी है। कभी भी हमें स्टार्टिंग से मटकी नहीं लगानी है। और ये याद रखिए कि मटकी लगाने के बाद ही ब्रीड होती है। अगर मटकी नहीं लगी है, बॉक्स नहीं लगा है, तो bird कभी भी ना तो मैटिंग करेंगे ना ही अंडे देंगे। तो इसलिए आपको जब देखें कि आपके बर्ड्स की पेयरिंग हो गई है, उसके बाद आपको मटकी लगानी है। अब फीमेल का काम स्टार्ट होता है मटकी को सिलेक्ट करने का। तो फीमेल दोस्तों मटकी को सिलेक्ट करने के लिए कभी मटकी के ऊपर बैठती है, कभी बाहर से मटकी को झाँकती है।
थोड़ी देर मटकी में जाती है, फिर बाहर आ जाती है, इस तरह से फीमेल करती रहती है। कुछ फीमेल जो होती हैं तीन चार दिन में ही मटकी को सिलेक्ट कर लेती हैं, लेकिन कुछ फीमेल कंफ्यूज रहती हैं थोड़ा, तो वो आठ दस दिन ले लेती हैं। तो हम एक वीक मान के चलते हैं कि एक वीक फीमेल लगा देती है। उसके बाद मैटिंग स्टार्ट हो जाती है। दोस्तों मैटिंग होती रहती है, एक दिन में दो दो तीन तीन बार मैटिंग होती है और लगातार मैटिंग चलती रहती है आठ दस दिन तक। तो मैटिंग होने के सात दिन बाद, जिस दिन फर्स्ट मैटिंग स्टार्ट होगी उसके सात दिन बाद पहला अंडा मटकी के अंदर आ जाता है। तो यानी एक महीना हमारे पेयर ने पेयर लगाने में लगाया, उसके बाद दोस्तों एक वीक लगेगा फीमेल को मटकी सेलेक्ट करने में, एक वीक लगेगा मैटिंग से अंडे आने में। तो लगभग डेढ़ महीने के अंदर एडल्ट bird आपके घर पर ब्रीड कर देंगे। से अगर आपके यहाँ पर नहीं हो रहा है, आपके bird ज़्यादा टाइम ले रहे हैं, तो आपको बर्ड्स को चेंज करना पड़ेगा। अब बात करते हैं दोस्तों, मान लीजिए हम लोग पट्ठे लेकर आते हैं या सेमी एडल्ट लेकर आते हैं तो वो कितना टाइम ले लेंगे। देखिए, जब हम पट्ठे या सेमी एडल्ट bird खरीद कर लेकर आते हैं तो नॉर्मली उसकी एज तीन महीने की होती है। तीन साढ़े तीन महीने की एज में लोग जो है अपने जो बर्ड्स के चिक्स वगैरह निकलते हैं उनको सेल कर देते हैं। तो जब हम पट्टे या सेमी एडल्ट लेकर आते हैं तो दोस्तों अब हमें उनको चाहिए कि दो महीने तक हम उनकी केयर करें, उनको बिल्कुल मटकी ना दें, उनसे ब्रीड की उम्मीद ना करें। दो महीने तक हमको उनकी अच्छी डाइट देनी है, उनको प्राइवेसी देनी है, केयर करनी है। उसके बाद पाँच महीने की जब एज हो जाती है पच्चीस पैरेट की, तब वो ब्रीड करने के लायक होते हैं। कुछ भाई ये सोचते हैं कि bird खरीद कर लेकर आ गए, उनके बर्ड्स अभी सेमी एडल्ट होते हैं या पट्टे होते हैं और वो एक दूसरे के पास बैठते हैं, सिर्फ हो जाते हैं, तो भाई सोचते हैं कि bird का पेयर लग गया, ब्रीड नहीं हो रही मटकी लगने के बाद भी। तो ऐसा नहीं है, जब तक bird की पाँच महीने की बजरे तोतों की उम्र नहीं होती है वो अंडे नहीं देते हैं। तो जब आपके बर्ड्स आप खरीद कर लेकर आए सेमी एडल्ट या पट्टे, तो अभी आपको दो महीने वेट करना है, उसके बाद आपको मटकी लगानी है। तो दो महीने का टाइम ये निकला। उसके बाद आपके बर्ड्स पेयरिंग करना स्टार्ट करेंगे तो वो इस टाइम में सेमी एडल्ट होते हैं, उनको अच्छे से एक्सपीरियंस नहीं होता किस तरह से फीमेल मेल पेयरिंग करनी है, किस तरह से मैटिंग करनी है। मेल को भी ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं होता, फीमेल को किस तरह से ब्रीड पर लाना है, किस तरह से उसको मटकी की तरफ लेकर जाना है। तो एक महीने का टाइम मटकी लगने के बाद फीमेल मटकी को सिलेक्ट करने में, मैटिंग स्टार्ट होने में लग जाता है। तो लगभग तीन महीने हो जाते हैं, उसके बाद मैटिंग स्टार्ट होती है और अंडे आने में कभी-कभी फर्स्ट ब्रीड होती है तो सात दिन में अंडे नहीं आते, आठ से दस बारह दिन भी लग जाते हैं।
कुछ भाई घबरा जाते हैं कि भाई मैटिंग चल रही है, सात आठ दिन हो गए अंडे नहीं आ रहे हैं, क्या वजह है, कहीं फीमेल को चर्बी तो नहीं है। देखिए फर्स्ट टाइम जब ब्रीड होती है तो बर्ड्स के हार्मोन्स पूरी तरह से डेवलप नहीं होते हैं, मेल प्रॉपर तरीके से मैटिंग नहीं कर पाता है। आपने देखा होगा कि मेल मैटिंग करने की कोशिश करता है और गिर जाता है, क्योंकि अभी उसकी स्टार्टिंग हुई है मैटिंग करने की, उसको एक्सपीरियंस नहीं होता है, तो इसलिए जल्दी अंडे नहीं आते हैं, थोड़ा सा टाइम एक्स्ट्रा लग जाता है, तो 10-12 दिन अंडे आने में लग जाते हैं। तो इस तरह से अगर आप अपने घर पट्टे लेकर आते हैं दोस्तों तो साढ़े तीन चार महीने का आपको टाइम चाहिए उनसे अंडे लेने के लिए, तो आपको लगभग चार महीने वेट करना होगा, उसके बाद ही आपके घर पर अंडे आएंगे। ऐसा नहीं होता है दोस्तों कि हम bird लेकर आए और वो फ़ौरन हमारे यहाँ ब्रीड कर देंगे। कुछ भाई ऐसा करते हैं कि किसी भाई के यहाँ से पेयर लेकर आते हैं जो कि पहले ब्रीड कर चुका होता है, अंडे दे चुका होता है, और उनके घर पर आकर वो अंडे नहीं देता तो वो परेशान हो जाते हैं। देखिए भाई, bird जब दूसरी जगह जाता है तो वो थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाता है, अब उसको टाइम चाहिए, उसको प्राइवेसी चाहिए। जब वो पूरी तरह से आपके यहाँ पर घुल मिल जाएगा तभी वो ब्रीड करेगा। तो दोस्तों bird से ब्रीड लेने के लिए अच्छी डाइट और केयर के अलावा पेशेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, सब्र करना पड़ता है। आप जल्दबाजी मत करिए। देखिए आप सब्र करेंगे तो उसको आपको फल मिलेगा और आपके bird जो है अंडे भी देंगे। तो ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए स्टार्टिंग में। अगर हाँ ऐसा हो रहा है कि आपके bird चार पाँच महीने हो गए, एडल्ट भी हैं, फिर भी ब्रीड नहीं हो रही है, तब इशू है, आपको उन bird को चेंज करके नए bird को लेकर आना चाहिए। तो ठीक है दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगती है तो कीजिएगा लाइक, शेयर कीजिएगा। मुलाकात होगी नई वीडियो में। Good bye.